बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर students, मैं डॉक्टर अहमद। अच्छा बच्चों, biochemistry में आज हमने लेक्चर नंबर थर्टी को डिस्कस करना है और लेक्चर नंबर थर्टी में हमारा जो टॉपिक है वो है विटामिन बी वन। तो यहाँ से ना हमारे जो विटामिन है वो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स स्टार्ट हो गए हैं। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का ये पहला पार्ट है जिसको हम कहते हैं विटामिन बी वन। इसका एक और नाम भी है, इसको हम थायामीन भी कहते हैं, इसका दूसरा नाम थायामीन है। तो आज हमने विटामिन बी वन की बात करनी है। तो ये कुछ पहले इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं। कई वाले जो विटामिन बी वन है ये वाटर सोलबल विटामिन है, पानी के अंदर हल हो जाता है। और दूसरा, जब ये विटामिन हमारी बॉडी में कम होता है ना, तो इसके कम होने से हमारी बॉडी में एक डिज़ीज़ पैदा होती है और उस बीमारी को या डिज़ीज़ को हम कहते हैं बेरी बेरी। बेरी बेरी में हमारे मसल वीक हो जाते हैं और इससे आप कह सकते हैं हमारे मसल में ये जो पैरालिसिस होता है, जो फालज होता है, ये भी हो सकता है। तो इस कंडीशन को हम कहते हैं बेरी बेरी। तो ये वाला जो विटामिन बी वन है, इसके लिए हम कुछ और नाम यूज़ करते हैं जिनको हम सिनोनिम्स कह सकते हैं कि इनके सिनोनिम्स क्या हैं। इसके दूसरे नामों में इसको आप आर ए न्यूरॉन न्यूरा ए न्यूराइन भी कह सकते हैं और इसका दूसरा नाम आप कह सकते हैं इसको थायामीन भी कह सकते हैं। इसको आप एंटी बेरी बेरी फैक्टर भी कह सकते हैं क्योंकि ये बेरी बेरी से बचा रहा है। और फोर्थ इसका नाम है एंटी न्यूरिटिक फैक्टर। तो ये चारों इसके नाम हम यूज़ करते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इसके सोर्सेज कौन से हैं विटामिन बी वन के। तो एनिमल्स में इसके जो सोर्स हैं वो एग योक है, अंडे की जो जर्दी होती है उसके अंदर विटामिन बी वन आपको मिलता है। किडनी के अंदर, जानवरों की जो किडनीज हम खाते हैं, गुर्दे, उसके अंदर होता है। लीवर, ये जो कलेजी होती है उसके अंदर होता है। मिल्क, ये जो हम दूध पीते हैं, दूध के अंदर ही विटामिन बी वन होता है। ठीक है, जानवरों का जो हार्ट होता है, दिल, उसके अंदर विटामिन बी वन है। And liver of fish, fish का जो लीवर होता है इसके अंदर भी आपको विटामिन बी वन मिलता है। और अगर हम प्लांट सोर्सेज की बात करें, प्लांट में होल सीरियल, सीरियल कहते हैं जितने भी ये फसलें जिनके दाने होते हैं, जैसे गंदम होगी या आप कह सकते हैं चावल होते हैं या मकई होती है, इनको हम सीरियल कहते हैं। ठीक हो गया। तो इन तमाम सीरियल के अंदर आपको ये विटामिन बी वन मिलता है। यीस्ट एक फंजाई है, इसके अंदर आपको मिलता है। वीट फ्लोर, गंदम का जो आटा होता है, इसके अंदर आपको मिलता है। पल्स, दालें जो होती हैं, इसके अंदर आपको मिलता है। नट्स एंड फ्रेश फ्रूट, ये जो नट्स वगैरह होते हैं, बादाम हो गया या अखरोट वगैरह, और जितने फ्रेश फ्रूट्स हैं, जितने भी वेजिटेबल्स हैं, सब्जियां, इन सब के अंदर आपको ये विटामिन बी वन मिलता है। अच्छा, इसके बाद हम बात करते हैं विटामिन बी वन के फंक्शंस कौन से हैं। तो पहला इसका फंक्शन है एक्ट एज कार्बोक्सिलेज। कार्बोक्सिलेज एक एंजाइम होता है, ठीक है, और ये एंजाइम क्या करवाता है, डी कार्बोक्सिलेशन करवा-, करवाता है। डी कार्बोक्सिलेशन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ कार्बन, कि किसी भी कंपाउंड से आपने कार्बन को रिमूव करना है तो इस अमल को हम कहते हैं डी कार्बोक्सिलेशन। तो विटामिन बी वन हमारी बॉडी में ये कार्बोक्सिलेज के तौर पे काम कर रहा है। जिस तरह एक रिएक्शन है, ये आप कह सकते हैं ग्लाइकोलाइसिस, आपको पता होगा, जिसमें हम ग्लूकोज को तोड़ते हैं और उसके रिजल्ट में आगे पायरुविक एसिड बनता है। तो ये हमारे पास पायरुविक एसिड है। पायरुविक एसिड में तीन कार्बन होते हैं।
ठीक है, तो यहाँ से देखें हमने एक कार्बन यहाँ से बाहर निकाल दिया और साथ ये वाला जो कंपाउंड बना है इसको हम एसिटल सी ओ ए कहते हैं। तो एक कार्बन हमने यहाँ से बाहर निकाल दिया, पीछे यहाँ पे दो कार्बन रह गए हैं। तो पायरुविक एसिड से कार्बन का निकलना, इस अमल को हम कहते हैं डीकार्बोक्सिलेशन, और ये हमारा जो विटामिन बी वन है यही करवा रहा है। और दूसरा है एज ट्रांसकीटोलेज, तो ये भी एक एंजाइम है जिसके तौर पे विटामिन बी वन काम कर रहा है। हमारी बॉडी में एक रिएक्शन होता है जिसको हम कहते हैं पेंटोज फास्फेट पाथवे। जिस तरह ग्लाइकोलाइसिस होता है ना, जिसमें हम ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बनाते हैं, इसी तरह हमारी बॉडी में ये भी एक रिएक्शन है जिसको हम कहते हैं पेंटोज फास्फेट पाथवे। तो इस रिएक्शन में ये वाला हमारा जो विटामिन बी वन है ये एज अ ट्रांसकीटोलेज काम कर रहा है, ठीक है। And it is necessary for enzyme action, कि इस पाथवे में जितने भी एंजाइम यूज़ होंगे उनके काम करने के लिए विटामिन बी वन लाजमी है। और थर्ड पे इसका फंक्शन है कन्वर्शन ऑफ फैट, कि हमारी बॉडी में जो भी फैट आ रही है तो ये फैट को कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन में कन्वर्ट कर रहा है। और उसके बाद फोर्थ पे ग्रोथ, कि हमारी बॉडी की जो ग्रोथ हो रही है, ठीक है, मसल्स बन रहे हैं या बोन्स की ग्रोथ हो रही है, ये भी सारा विटामिन बी वन की वजह से है। और फिर है actions of C V S. C V S कहते हैं कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। हमारा जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है, ठीक है, जिसमें हमारा हार्ट आ जाता है, हमारी ब्लड वेसल्स आ जाती हैं, तो इनका जो काम है ये भी डिपेंड कर रहा है विटामिन बी वन के ऊपर। जिस तरह यहाँ पे देखें C V S function depend upon amount of carbohydrates, के जो कार्डियोवास्कुलर हमारे बॉडी के अंदर जो काम कर रहे हैं, हार्ट है या ब्लड वेसल है, ये जो काम कर रहे हैं, इनको काम करने के लिए कार्बोहाइड्रेट्स चाहिए, ठीक है। लेकिन हमारी बॉडी में जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं रन पैरेलल ऑफ थायमीन, कि जैसे ही ये थायमीन या विटामिन बी वन होगा तो ये फ़ैट को कार्बोहाइड्रेट्स बनाएगा। तो जैसे ही हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट्स होंगे तो कार्बोहाइड्रेट्स के होने से हमारी बॉडी में ये कार्डियोवास्कुलर सिस्टम जो फंक्शंस हैं वो होंगे, ठीक हो गया। और लास्ट पे अगर आपकी बॉडी में ये विटामिन बी वन कम हो जाए तो इसकी कमी से, ये हम पहले बात कर चुके हैं कि डिज़ीज़ पैदा होती है, उस डिज़ीज़ को हम कहते हैं बेरी बेरी। ये ऐसी डिज़ीज़ है जिसमें हमारे मसल वीक हो जाते हैं और हमारे मसल में ये जो फालज है, पैरालिसिस है, ये हो सकता है। अच्छा बच्चों, ये था हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद करता हूँ मेरा लेक्चर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ। अल्लाह हाफिज़।